सच्चा प्रायश्चित। सुनो खुशबू, मम्मी पापा आ रहे हैं कल, दस दिन यहीं रुकेंगे, एडजस्ट कर लेना। राजेश ने खुशबू से बेड पर लेटते हुए कहा। कोई बात नहीं राजेश, आने दीजिए, आपको शिकायत का कोई मौका नहीं मिलेगा, खुशबू ने तुरंत उत्तर दिया। सुबह जब राजेश की आंखें खुली, खुशबू बिस्तर छोड़ चुकी थी। चाय ले लो, खुशबू ने राजेश की तरफ चाय बढ़ाते हुए कहा। अरे खुशबू, तुम आज इतनी जल्दी नहा ली? हाँ, तुमने ही तो रात को बताया था कि आज मम्मी पापा आने वाले हैं, तो सोचा घर को थोड़ा अरेंज कर लूँ। वैसे किस समय तक आ जाएंगे वो? दोपहर वाली गाड़ी से पहुँचेंगे, चार तो बज ही जाएंगे, राजेश ने चाय का कप खत्म करते हुए जवाब दिया। खुशबू, देखना कभी पिछली बार की तरह कोई गलती ना हो। नहीं नहीं, पिछली बार जैसा कुछ भी नहीं होगा, खुशबू ने भी चाय खत्म करते हुए राजेश को कहा और उठकर रसोई की तरफ बढ़ गई। नाश्ता करने के बाद राजेश ने खुशबू से पूछा, तुम तैयार नहीं हुई, क्या बात है? आज स्कूल की छुट्टी है? नहीं, आज आप निकलो, मैं ऑटो से पहुंच जाऊंगी, थोड़ा लेट निकलूंगी, खुशबू ने लंच बॉक्स थमाते हुए राजेश से कहा। बाय कहकर राजेश बाइक से ऑफिस के लिए निकल गया और खुशबू घर के काम में लग गई। मुझे तो बहुत डर लग रहा है, मैं तुम्हारे कहने से राजेश के पास जा तो रहा हूँ, लेकिन पिछली बार बहू से जिस तरह खटपट हुई थी, मेरा तो मन ही भर गया। ना जाने ये दस दिन कैसे जाने वाले हैं, राजेश के पापा राजेश की मम्मी से कह रहे थे। अजी भूल भी जाइए, बच्ची है, कुछ हमारी भी तो गलती थी, हम भी तो खुशबू से कुछ ज़्यादा ही उम्मीद लगाए बैठे थे। उन बातों को अब साल भर बीत गया है, क्या पता कुछ बदलाव आ गया हो। इंसान हर पल कुछ नया सीखता है, क्या पता कौन सी ठोकर किसको क्या सिखा दे, राजेश की माँ ने अपने पति को हौसला देते हुए कहा। दरअसल दो भाइयों में राजेश बड़ा था और श्रवण छोटा। राजेश गांव से दसवीं पास करके शहर आ गया आगे पढ़ने के लिए। श्रवण पढ़ाई में कमज़ोर था, इसलिए गांव में ही पिताजी की खेतीबाड़ी में हाथ बटाने लगा। राजेश बी टेक करके शहर में पचास हजार रुपये की नौकरी करने लगा। खुशबू से राजेश की जान पहचान कोचिंग सेंटर में हुई थी। शादी के बारे में पहले तो पापा ने साफ मना कर दिया था, फिर बड़ी मुश्किल से माँ ने मनाया था उनको। जब पिछली बार राजेश और खुशबू के पास शहर आए थे तो मन में बड़ी उमंगें थीं, पर सात आठ दिन में ही खुशबू के तेवर और बेटे की बेबसी देखकर वापस गांव चले गए थे दोनों।
अरे भगवान, उठ जाओ, स्टेशन आ गया, उतरना नहीं है क्या? राजेश के पापा की आवाज़ से माँ की नींद टूटी। सामान उठाकर दोनों स्टेशन से बाहर आ गए और ऑटो में बैठकर राजेश के घर के लिए चल दिए। घर पहुँचे तो खुशबू घर पर ही थी। जाते ही खुशबू ने दोनों के पैर छुए, फटाफट चाय पिलाई, उसके बाद नहाने के लिए पानी गर्म किया। पापा नहाने चले गए और खुशबू रसोई में खाना बनाने लगी। थोड़ी देर में राजेश भी आ गए। फिर बैठकर सबने थोड़ी देर बातें की और खाना खाया। अगले दिन सुबह पाँच बजे पापा उठे तो खुशबू पहले ही उठ चुकी थी। पापा के उठते ही गर्म पानी पीने की आदत थी। खुशबू ने पहले से ही पापा जी के लिए पानी गर्म कर रखा था। नहा धोकर वो मंदिर जाया करते हैं। खुशबू को अच्छी तरह से याद था। उसने जल से भरकर लोटा और पूजा का सामान पहले ही तैयार कर दिया था। नाश्ता भी पिताजी की पसंद का ही बनाया था। सबको नाश्ता करवाकर खुशबू राजेश के साथ चली गई तो पापा ने चैन की सांस ली। चलो अब चार पाँच घंटे तो सुकून से निकलेंगे। दिन के खाने की तैयारी खुशबू करके गई थी। स्कूल से आते ही फिर से रसोई में घुस गई। शाम को माँ पापा को लेकर खुशबू पास के पार्क में गई। वहाँ उसने उनका परिचय वहाँ बैठे बुजुर्गों से करवाया। अगले दिन संडे था। खुशबू, राजेश और वो दोनों चिड़ियाघर देखने गए। उनके लिए ताज्जुब की बात यह थी कि प्रोग्राम खुशबू ने बनाया था। उसने अच्छे से चिड़ियाघर दिखाया और शाम को इंडिया गेट की सैर भी करवाई। खाना पीना भी सबने बाहर ही किया। पिताजी और माँ आपस में बातें कर रहे थे। इस खुश मिजाज रूटीन से पता ही नहीं चला वक्त कब पंख लगाकर उड़ गया। कहाँ तो हमारे मन में डर और चिंता थी कि दस दिन कैसे गुजरेंगे और अब पंद्रह दिन बीत चुके हैं। आखिर कल जब श्रवण का फ़ोन आया कि फसल तैयार हो गई और काटने का समय हो गया तो अगले ही दिन गांव वापसी का प्रोग्राम बनाना पड़ा। रात के खाने के बाद जब हम कमरे में सोने चले गए तो खुशबू हमारे कमरे में आ गई। उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे। मैंने पूछा, क्या बात है बहू, रो क्यों रही हो? तो खुशबू ने पूछा, पिताजी माँ जी, पहले आप लोग एक बात बताइए, पिछले पंद्रह दिनों में आपको क्या महसूस हुआ, आप अपनी बहू के पास हैं या बेटी के पास? बेटा सच कहूँ तो तुमने हमारा मन जीत लिया। हमें किसी भी पल यह नहीं लगा कि हम अपनी बहू के पास रह रहे हैं। तुमने हमारा बहुत ख्याल रखा, लेकिन एक बात बताओ बेटा, तुम्हारे अंदर इतना बदलाव आया कैसे?
पिताजी, आपको याद होगा कि पिछले साल मेरे भाई की शादी हुई थी। इन छुट्टियों में जब मैं वहाँ रहने गई तो मैंने अपने माता पिता को एक एक चीज़ के लिए तरसते देखा। बात बात पर भाभी के हाथों उनका तिरस्कार होते देखा। मेरा भाई चाह कर भी कुछ नहीं कर पाता था। मैं वहाँ उनके साथ हो रहे बर्ताव से बहुत दुखी हुई। उस वक्त मुझे अपनी करनी याद आ गई कि किस तरह का बुरा व्यवहार मैंने आप दोनों के साथ किया था। किसी ने ये बात सच ही कही है कि जैसा बोओगे वैसा काटोगे। मैं अपने माँ बाप की हालत तो नहीं बदल सकती, लेकिन खुद को बदल कर मैं ये उम्मीद तो अपने आप से जगा ही सकती हूँ कि कभी मेरी भाभी में भी बदलाव आएगा और मेरे माँ बाप भी सुखी होंगे। सास ही सही, पर मैं भी एक स्त्री हूँ। खुशबू की बात सुनकर मेरी आंखें भर आईं। मैंने बहू को खींचकर गले से लगा लिया। हाँ बेटा, अवश्य, एक दिन अवश्य ऐसा होगा। खुशबू अब भी रोए जा रही थी। उसकी आंखों से जो आंसू गिर रहे थे वो शायद उसकी पिछली गलतियों के प्रायश्चित के आंसू थे। ऐसी ही दिल को छूने वाली और सीख देने वाली कहानियों के लिए चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।